Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, HG Infra की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। कंसोलिडेटेड स्टैंडअलोन दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे और नंबर्स की बात करें तो मिलियंस में है। इनकम है 957.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1356.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 799.7 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 828.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1153.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 692.2 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डिक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 129 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 202.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 107.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 96 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 150 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 81.9 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 14.75 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखिएगा तो एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल देखने को मिला। प्रॉफिट मार्जिन है 10.07% का, quarter on quarter year on year दोनों में फॉल है। तो ओवर ओवरऑल एवरेज रिजल्ट पेश किया। अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो इनकम है 871 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1275 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 755.5 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 788 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1114.8 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 669 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है इनकम के अकॉर्डिंग, जिस तरह से इनकम में फॉल हुआ उस तरह से एक्सपेंसेस भी फॉल हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक ऑपरेटिंग प्रॉफिट 83 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 160 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 86 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 61.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 118 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 64.6 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला। देखिए यहाँ पे quarter on quarter year on year दोनों में डिक्रीज हो गया। ईपीएस है 9.46 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में डाउन है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखिएगा तो एवरेज है, क्योंकि स्टैंडअलोन में क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में डाउन है, लेकिन profit quarter on quarter year on year दोनों में डिक्रीज है, लेकिन इस कंसोलिडेटेड का क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट दोनों में डिक्रीज हुआ है, इसलिए कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.